नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आप सभी को पता है हमारी तैयारी चली हुई है हिंदी विषय से संबंधित TGT-PGT परीक्षाओं के लिए। हिंदी विषय से संबंधित TGT-PGT परीक्षाओं की तैयारी हम हिंदी के संपूर्ण पाठ्यक्रम के साथ धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए कर रहे हैं। तो आज की क्लास में हम करेंगे hindi sahitya की गद्य विधाओं से संबंधित जो हमने जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित चंद्रगुप्त नाटक की समीक्षा और उनके मुख्य मुख्य बिंदुओं को किया था, उससे संबंधित हम आज की क्लास में करेंगे चंद्रगुप्त नाटक से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न को। चंद्रगुप्त ना, नाटक जयशंकर प्रसाद द्वारा का एक प्रसिद्ध नाटक है, इनके द्वारा लिखा गया और इनका प्रकाशन 1931 में हुआ। जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित चंद्रगुप्त नाटक की समीक्षा, महत्वपूर्ण बिंदु, पात्र और जो परीक्षा के लिए दृष्टि से महत्वपूर्ण थे, इम्पोर्टेंट थे, वे मैंने एक क्लास में आपको अच्छे से करा दिए थे, समझा दिए थे। फिर एक बार फिर रिवीजन करते हुए आज उनके महत्वपूर्ण प्रश्नों को करेंगे, क्योंकि किसी भी टॉपिक को करने के बाद उसको उनके प्रश्न उत्तरों को करना अति आवश्यक हो जाता है, क्योंकि इसी से हमारी तैयारी अच्छी होती है। तो बढ़ते हैं, सबसे पहले रिवीजन कर लेते हैं एक बार थोड़ा सा समीक्षा। हमने कथा कथा वस्तु हमने पिछले क्लास में अच्छे से पढ़ी ली थी, वो ज़्यादा लंबी हो जाती इसलिए मैंने दोबारा इंक्लूड नहीं की। उनके से चंद्रगुप्त नाटक से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं को मैंने ले लिया है रिवीजन के तौर पर। इसका प्रकाशन की बात करें, कई बार प्रकाशन पूछा जा सक चुका है। 1931 में इसका प्रकाशन हुआ। कुल अंक इसमें चार हैं, कुल दृश्य छियालीस है, कुल गीत इसमें वैसे तो तेरह लेकिन ग्यारह गीत गाए गए हैं। और तृतीय अंक का प्रारंभ विप्सा नदी के तट से होता है। तृतीय अंक में कुल दस दृश्य है, चतुर्थ अंक में कुल चौदह दृश्य है। और नाटक इतिहास की तीन घटनाओं यानी कि शैलेंद्र आक्रमण और नंदकुल की पराजय और सेल्यूकस का पराभव पर विभाजित है। यह नाटक कितनी घटनाओं पर आधारित है? तीन घटनाओं पर। इतिहास की जो तीन घटनाओं की है ये है, इन पर यह नाटक आधारित है। यह एक ऐतिहासिक नाटक है, चंद्रगुप्त द्वारा लिखा गया। बढ़ते हैं चंद्रगुप्त नाटक के प्रमुख प्रश्न उत्तरों पर। प्रश्न देख लेते हैं, इनसे संबंधित कौन कौन से प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, इनको हम देख लेंगे। चंद्रगुप्त नाटक के पहले अंक पहले अंक के समाप्त सप्तम दृश्य में कौन किसको लेखन कार्य में सहकारी बनाना चाहता है? तो सही आंसर हो जाएगा वरुचि चाणक्य को। जिस भी किसी ने यह नाटक पढ़ा है इसके आंसर आप अच्छे से दे सकते हो, क्योंकि इसकी स्टोरी से ही क्वेश्चन आंसरों को बनाया गया है। तो आप लोगों ने जिसने समीक्षा और कथा वस्तु को अच्छे से समझते हुए इस नाटक को पढ़ा है उनके लिए बिल्कुल ये क्वेश्चन आसान हो जाएंगे। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के पहले अंक के प्रथम दृश्य में कौन कहाँ विस्फोट की बात कहता है? कौन कौन कहाँ विस्फोट की बात कहता है चंद्रगुप्त नाटक के पहले अंक के प्रथम दृश्य में? तो सही आंसर हो जाएगा सिंह सिंहरण आर्यवर्त में। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के पहले अंक के एकादश दृश्य में सिकंदर किसके किस आशीर्वाद की अभिलाषा करता है? किससे किससे किस आशीर्वाद की अभिलाषा करता है सिकंदर इसमें? तो सही आंसर हो जाएगा द, द, दंडायन से विजय की, दंडायन से विजय की आशीर्वाद की अभिलाषा करता है इसमें सिकंदर। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के द्वितीय दृश्य में चाणक्य के आदेश पर चंद्रगुप्त क्या बनता है? तो क्या बनता है चंद्रगुप्त चाणक्य के आदेश पर? एक सपेरा बन जाता है। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के तृतीय दृश्य में कौन किसको बंदी बनाता है? कौन किसको बंदी बनाता है? आबिर अलका और सिंहरण को बंदी बनाता है। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के प्रथम दृश्य में कौन किसकी गर्दन पकड़ता है? दूसरे अंक के प्रथम दृश्य में कौन किसकी गर्दन पकड़ता है? तो सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त फिलिप्स की गर्दन पकड़ता है। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के पंचम दृश्य में कौन किसके द्वंद्व युद्ध करने की इच्छा प्रकट करता है? कौन किससे द्वंद्व युद्ध करने की इच्छा प्रकट करता है पंचम दृश्य में, दूसरे अंक के पंचम दृश्य में? तो सही आंसर हो जाएगा परमेश्वर सिंहरण को से। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के अष्टम दृश्य में कौन यवनों की जलसेना पर आक्रमण आवश्यक बताता है? कौन बताता है यवनों की जलसेना पर आक्रमण आवश्यक? तो सही आंसर हो जाएगा इसका चंद्रगुप्त। बढ़ते हैं आगे।
चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के चतुर्थ दृश्य में कौन अपने को सिंधु देश का निवासी बताता है? अपने को सिंधु देश का निवासी कौन बताता है? ये बताता है मालविका। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के पंचम दृश्य में कौन परवेश्वर के राजभवन से चलने को प्रस्तुत करता है? तो सही आंसर हो जाएगा अलका। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के पंचम दृश्य का अभिनय स्थल कहाँ का है? कहाँ का है चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के पंचम दृश्य का अभिनय स्थल? यह हो जाएगा आंसर बंदीगृह डी। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के षष्ठ दृश्य में कौन चंद्रगुप्त द्वारा सम्मिलित सेना के सेनापतित्व का प्रस्ताव करता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका हमारा चाणक्य। चंद्रगुप्त नाटक का तीसरा अंक प्रथम दृश्य किस पात्र की उपस्थिति से प्रारंभ होता है? यह किससे प्रारंभ होता है? राक्षस से। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक प्रथम दृश्य में चर किसके कुचक्र का समाचार देता है? इसमें चर किसके कुचक्र का समाचार देता है? सुवासिनी के। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के नवम दृश्य में कौन विप्सा तट की रक्षा का आदेश देता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये, इसको ध्यान से देखना है। तो किसके नवम दृश्य में कौन विप्सा तट की रक्षा का आदेश देता है? ये देता है चंद्रगुप्त, ना सॉरी भाई चाणक्य, चंद्रगुप्त नहीं चाणक्य। चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक के पंचम दृश्य में नंद सुवासिनी को किसके प्रवेश करने का करने पर छोड़ देता है? सुवासिनी को किसके प्रवेश करने पर छोड़ देता है? चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक के पंचम दृश्य में नंद नंद सुवासिनी को, को किसके प्रवेश करने पर छोड़ देता है? ये छोड़ देता है किसके प्रवेश करने पर? राक्षस के प्रवेश करने पर। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक के षष्ठ दृश्य में कौन चाणक्य का गला पकड़ देता है? कौन पकड़ता है चाणक्य का गला इसमें? ये पकड़ता है शकटार, एक शकटार होता है वो चाणक्य का गला पकड़ लेता है। चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक के द्वितीय दृश्य का वृद्ध कौन होता है? तो कौन होता है वृद्ध? तो आंसर हो जाएगा गंधार नरेश।
चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक के द्वितीय दृश्य में राक्षस को कौन उसका निष्कृष्ट अनिष्ट न होने के प्रति आश्वस्त करता है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा कल्याणी। चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक के तृतीय दृश्य का अभिनय स्थल कहाँ है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये, इसको भी ध्यान रखना है। तो इसका आंसर हो जाएगा रावी तट का। बढ़ते हैं आगे। ये जो क्वेश्चन मैं आपको करा रही हूँ ये TGT-PGT जिस भी पाठ्यक्रम में, जैसे EMRS हुआ, बिहार स्टेट हुआ, इनमें चंद्रगुप्त नाटक को इंक्लूड किया हुआ है, तो उनमें आने की अधिक संभावना है। और ugc net के लिए तो ये इम्पोर्टेंट है ही, क्योंकि ugc net में जो नया नया सिलेबस इंक्लूड हुआ है उसमें चंद्रगुप्त नाटक को शामिल किया गया है। तो जो मैं ये आज के ये क्वेश्चन करा रही हूँ ये चंद्रगुप्त जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित चंद्रगुप्त नाटक से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के अंतर्गत आते हैं। उन्हीं को मैंने इन क्वेश्चनों में लिया है जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और परीक्षा में आने लायक है। तो आप लोग इस इनको बिल्कुल ध्यान से एक बार दोबारा से रिवाइज कर लेना ताकि आप भूलो ना। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के दूसरे अंक के नवम दृश्य का आरंभ किसके किन के संवाद से होता है? तो नवम दृश्य का आरंभ, दूसरे अंक के नवम दृश्य का आरंभ किन के संवाद से होता है? तो सही आंसर हो जाएगा डी, कल्याणी और चाणक्य के। चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के प्रथम दृश्य की सबसे प्रमुख घटना क्या है? चौथे अंक के प्रथम दृश्य की सबसे प्रमुख घटना पूछी हुई है, तो इसमें प्रमुख घटना क्या है? इसमें कल, कल्याणी द्वारा आत्महत्या। कल्याणी अंत में आत्महत्या के लिए जाती है और चाणक्य उसे बचा लेता है। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक के नवम दृश्य में नंद की राजसभा में सबसे पहले कौन उपस्थित होता है? तो सबसे पहले कौन उपस्थित होता है? राक्षस और सुहासिनी। चंद्रगुप्त नाटक के तीसरे अंक नवम दृश्य में किसे सम्राटों में सम्राटों से भी प्रबल कहा गया है? तो सम्राटों से भी प्रबल किसे कहा गया है? तो सही आंसर हो जाएगा नीति, नीति को। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नीति को सम्राटों से भी प्रबल कहा गया है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है। तो आपको ये लगता है कि पता नहीं ये क्वेश्चन कहाँ से आ गए, हमें हमने तो दे, कभी देखे ही नहीं, बुक में है ही नहीं। तो किसी भी परीक्षा की तैयारी करने के लिए एक बुक बेनिफिट, एक बुक उपयोगी तो होती है, लेकिन बिल्कुल पूरी तरह संपूर्ण नहीं होती। कहीं ना कहीं अस्सी, सत्तर अस्सी परसेंट तक तो एक बुक से प्रश्न आ, आ सकते हैं, लेकिन तीस चालीस परसेंट जो क्वेश्चन होते हैं वे इधर उधर से कहीं कई बुकों से इंक्लूड किए जाते हैं, तभी परीक्षा परीक्षा एग्जामिनर क्वेश्चनों को अच्छे से सेट करता है। और बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के चतुर्थ दृश्य में कौन चंद्रगुप्त को माला पहनाता है? कौन पहनाता है चंद्रगुप्त को माला? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा ए, मालविका। चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के द्वितीय दृश्य में कौन मगध में फिर एक आंधी की बात कहता है? मगध में आने वाली फिर एक आंधी की बात कौन कहता है? तो सही आंसर हो जाएगा राक्षस। चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के तृतीय दृश्य में कौन कार्य को बिना आडंबर के हो जाने की इच्छा अच्छा कहता है? बिना आडंबर से कार्य हो जाने को अच्छा कौन कहता है? इसमें ये कहता है कात्यायन। चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के षष्ठ दृश्य का गान हिम तुम श्रृंग बढ़े चलो बढ़े चलो, यह किसका है? यह किसके द्वारा गाया गया गीत है? यह है सब समवेत स्वर में, यानी कि यह समवेत स्वर में गाया गया गीत है। समवेत स्वर वहाँ पर एक सुहासिनी अलका सिंह जैसा एक एक पात्र के रूप में देखा गया है, तो उनके द्वारा यह गाया गया है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई ये, क्योंकि परीक्षा में कई बार आ चुका है। जो ये पंक्तियाँ हैं, हिमद्री तुंग श्रृंग बढ़े चलो बढ़े चलो, यह किस चंद्रगुप्त के किस नाटक से ली गई है या किस नाटककार की पंक्ति है। तो बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के दशम दृश्य में सिलुकस किसे भारत का क्षत्रप बनाना चाहता है? किसे भारत का क्षत्रप बनाना चाहता है चंद्रगुप्त? तो सही आंसर हो जाएगा बी, चा, चाणक्य को, चंद्रगुप्त को, सॉरी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के षष्ठ दृश्य में चाणक्य किसे शीघ्र ही मगध पहुंचाने को कहता है? तो किसे कहता है? कात्यायन को। बढ़ते हैं आगे।
चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के तृतीय दृश्य में कौन चाणक्य के दर्पण देखने की बात कहता है? ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। कौन कहता है इसमें? आंसर हो जाएगा मौर्य सेनापति। चंद्रगुप्त नाटक के चौथे अंक के एकादश दृश्य में यानी कि दसवें दृश्य में कार्नेलिका को आत्महत्या करने से कौन रोकता है? तो कौन रोकता है आत्महत्या करने से? चंद्रगुप्त इसे रोक लेता है। मैंने पहले भी बताया था आपको ये क्वेश्चन। कौन करती है आत्महत्या? कार्ने कार्नेलिया, लेकिन रोकता कौन है फिर? चंद्रगुप्त। ये भी क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक की कौन सी नारी चंद्रगुप्त के प्रति प्रणय भाव नहीं रखती? ये भी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, ये भी कई बार परीक्षा में आई है। तो सही आंसर हो जाएगा सुवासिनी। सुवासिनी चंद्रगुप्त के प्रति प्रणय भाव नहीं रखती। बढ़ते हैं आगे। चंद्रगुप्त नाटक की नायिका कौन है? ये आप सभी को पता है, चंद्रगुप्त नाटक की नायिका कार्नेलिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसाद के किस नाटक में स्वाधीनता के लिए संघर्ष किंतु अंतर अंतरकलह से जर्जरित भारत का चित्रण हुआ? ये क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें? चंद्रगुप्त। सही आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त। तो इस प्रकार हमने चंद्रगुप्त नाटक की समीक्षा और उनके मुख्य पात्रों को, मुख्य बिंदुओं को पिछली क्लास में कर लिया था और इस क्लास में हमने चंद्रगुप्त नाटक से संबंधित परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों को हमने कर लिया है। आप इनको एक बार फिर से रिवाइज कर सकते हो, कर लेना, बाद में कर लेना इनको रिवाइज, क्योंकि एक बार पढ़ने से किसी को भी चीज़ें याद नहीं रहती। हम दो तीन बार पढ़ते हैं किसी भी तथ्य को, जब हमारे माइंड में बैठती है और फिर हमें याद रहती है और परीक्षा में हम फिर वो गलत नहीं हो पाता। नहीं तो एक बार हम जो चीज़ें पढ़ते हैं तो परीक्षा में लगता है ये हमारा पढ़ा हुआ तो है लेकिन याद नहीं आ रहा है। तो इसलिए हर एक जो भी मुख्य मुख्य बिंदुओं तथ्यों को पढ़ो, जो भी क्लासेस आप कर रहे हो, जैसे भी तैयारी कर रहे हो, मेरा कहने का मतलब ये है चीज़ों को बार बार रिवाइज़ करते हुए पक्का करते हुए चलो, क्योंकि परीक्षा के समय में आपको इतना समय नहीं मिलेगा कि एक चीज़ को आप दोबारा से बार बार रिवाइज़ करो पूरे सिलेबस को। आप अगर मान लो एक महीना भी आपको मिलता है, पंद्रह बीस दिन भी आपको मिलते हैं परीक्षा के पास, तैयारी के लिए तो एक बार पूरे सिलेबस को आप एक ही बार रिवाइज कर पाओगे, चीज़ों को बार बार रिवाइज नहीं कर पाओगे, पक्का याद नहीं कर पाओगे। इसलिए मेरा कहने का मतलब यही यही है कि चीज़ों को बार बार पढ़ते हुए, याद करते हुए चलना आपको। इसी तरह परीक्षा की अच्छे से तैयारी हो जाएगी। इसी तरह हम अपनी क्लासेस को आगे बढ़ाते रहेंगे, धीरे धीरे अपने पाठ्यक्रम को कंप्लीट करेंगे और फिर प्रैक्टिस सेट भी करना शुरू कर देंगे। EMRS और DSSSB के पाठ्यक्रम के अनुसार ही हम अपनी तैयारी को कर रहे हैं और हमने संपूर्ण जो पाठ्यक्रम है उनको टॉपिकों में डिवाइड किया हुआ है। जो भी, जिस भी बच्चे ने हमारी पीछे की क्लास नहीं देखी है, आप प्ले लिस्ट में भी जाकर क्रम वाइज देखना चाहो तो टॉपिक की क्रम वाइज क्लासेस भी देख सकते हो। या पिछली क्लास में मैंने हमने हिंदी के संपूर्ण पाठ्यक्रम के सभी टॉपिकों को उठाया हुआ है कहीं, लेकिन उठाया हुआ है और हम क्रम वाइज ही चल रही है। ऐसा नहीं है अगर हमने आदिकाल को उठा लिया तो आदिकाल का नाथ साहित्य का भी करा दिया या फिर फिर आदिकाल की विशेषताएं करा दी, इस तरह नहीं कराया कि हमने सिर्फ जैसे आदिकाल को लिया है, hindi sahitya लेखन परंपरा को लिया है, तो बिल्कुल क्रम वाइज ही हर एक टॉपिक को हम कंप्लीट करते हुए चल रहे हैं। जैसे जैसे जो टॉपिक हमारा कंप्लीट होता जा रहा है जा रहा है उसके प्रश्न उत्तरों को भी हम साथ साथ करते हुए चल रहे हैं। जैसे बाद में हम जब प्रैक्टिस सेट करेंगे तो हम प्रश्न उत्तरों के माध्यम से अच्छी तैयारी कर कर लेंगे, तो हमें ये नहीं लगेगा कि ये प्रश्न कहाँ से पूछा गया है, कैसे, किस टॉपिक से लिया गया है। तो इसलिए इस तरह हम अपने हिंदी के संपूर्ण पाठ्यक्रम के साथ TGT-PGT HINDI की तैयारी अच्छे से करते हुए चल रही है और जो ये क्लासेज हमारी NTA NET के लिए भी लाभदायक सिद्ध होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। थैंक यू, धन्यवाद।